Hello everyone and once again a very warm and hearty welcome to Destination Success. तो आज की आपकी जो ये वीडियो है ये CLASS 12TH है, हिस्ट्री सब्जेक्ट का चैप्टर नंबर 13 महात्मा गांधी और राष्ट्रीय aandolan। तो बेसिकली इस चैप्टर में जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा होगा कि हम महात्मा गांधी की पूरी जीविका के बारे में पढ़ने वाले हैं कि उन्होंने कैसे कैसे भारत में वो आए, उन्होंने कौन-कौन से आंदोलन की शुरुआत करी और कैसे भारत को आज़ादी दिलाने में उन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया था। तो स्टार्ट करते हैं ये चैप्टर। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले तो आई रिक्वेस्ट यू कि आप नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसको प्रेस कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी आपकी अपकमिंग वीडियोज़ हो आपको उनकी नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाए। एंड उसके बाद जो भी आपका टॉपिक है हम उसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसे पढ़ने वाले हैं महात्मा गांधी के बारे में कि जो महात्मा गांधी था उनका पूरा नाम क्या था, मोहनदास करमचंद गांधी। इनका जन्म जो था वो 2 अक्टूबर को हुआ था पोरबंदर गुजरात में। और गांधी जी विदेश में 2 दशक तक रहे और जनवरी 1915 में वापस भारत वापस आ गए। 2 दशक का मतलब होता है आपका 20 साल, क्योंकि एक दशक में 10 साल होते हैं तो 2 दशक मीन्स आपके 20 साल तक वो जो थे विदेश में रहे थे पढ़ाई करने के लिए अपनी, और 1915 में वो वहाँ पर वापस आ गए थे। गांधी जी ने इन वर्षों का ज़्यादातर हिस्सा दक्षिण अफ्रीका में गुजारा। अफ्रीका भी नहीं, आप दक्षिण अफ्रीका लिखोगे ज़्यादा अच्छे नंबर मिलेंगे, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका के दो पार्ट होते हैं, एक दक्षिण और एक साउथ आपका जो होता है, ठीक है। तो दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी जो थे वहाँ पर रहे थे। किसके लिए रहे थे? अपनी वकील की पढ़ाई पूरी करने के लिए रहे थे। वहाँ वे केवल एक वकील के रूप में गए थे और उसके बाद उनके क्षेत्र में भारतीय समुदाय के नेता बन गए थे। मतलब जो वहाँ का आपका दक्षिण अफ्रीका का जो भी क्षेत्र था उन लोगों ने क्या करा था, इनको एक भारतीय समुदाय का नेता बना दिया था। उन्होंने ऐसा क्यों करा था? क्योंकि महात्मा गांधी ने वहाँ पर भी काफ़ी सारे आंदोलन की शुरुआत करी थी, उन आंदोलन को अंजाम तक पहुँचाया ताकि जो वहाँ के लोग हैं उनको आज़ादी मिल सके, मुक्ति मिल सके और जो भी उनके साथ भेदभाव या बुरी चीज़ें हो रही थी वहाँ पर वो सब ख़त्म हो सके। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए उन्होंने क्या करा था, गांधी जी को वहाँ पर भारतीय समुदाय का नेता बना दिया था। दक्षिण अफ्रीका ने ही गा-, गांधी जी को महात्मा का नाम दिया। मतलब महात्मा नाम आया कहाँ से था गांधी जी का? दक्षिण अफ्रीका के लोगों द्वारा ही दिया गया था। दक्षिण अफ्रीका में ही गांधी जी ने पहली बार सत्याग्रह के रूप में जानी गई अहिंसात्मक विरोध की अपनी विशिष्ट तकनीक का इस्तेमाल किया। मतलब ये सत्याग्रह जो थी वो कहाँ से शुरू हुई थी? वो आपकी अफ्रीका से शुरू हुई थी। वहाँ पर गांधी जी ने उनको पहली बार कराया था ये चीज़, और इस आंदोलन को जब वहाँ पर सफलता मिल गई तो उसके बाद ही उन्होंने उसको भारत में अपनाया था। उन्होंने विभिन्न धर्मों के बीच एकता को बढ़ाने का प्रयास किया। मतलब जैसे कि गांधी जी ने यहाँ पर भारत में क्या करा था, हिंदू मुसलमान दोनों को एक करने की कोशिश करी थी ताकि हमारा देश आज़ाद हो सके। गांधी जी का यह मानना था कि जब तक आप एकता नहीं बनाओगे एक देश में तब तक एक देश आज़ाद नहीं हो सकता। तो इसीलिए एकता बनाने के लिए उन्होंने क्या करा, लोगों को संदेश देने शुरू करे कि एकता के बारे में बताना शुरू करा कि अगर आप एकता बनाए रखोगे तो आपको ये फ़ायदा हो जाएगा। तो सेम चीज़ गांधी जी ने अफ्रीका में भी करी कि वहाँ पर लोगों को एकता बनाए रखने के लिए बोला कि जो भी आपके भेदभाव, चाहे वो किसी जाति के बेस पे भेदभाव कर रहे हो, किसी धर्म के बेस पे भेदभाव कर रहे हो, या फिर आप किसी भी लिंग के भेद, बेस पे भेदभाव कर रहे हो, आप ये सारे भेदभाव को ख़त्म करो और एकता को अपना लो।
उच्च जाति वाले भारतीयों को निम्न जाति वाले लोगों और महिलाओं के प्रति भेदभाव वाले व्यापार के लिए चेतावनी दी। उन्होंने गांधी जी से मैं आपको ऊपर ही बताया कि गांधी जी ने क्या करा, सबको एक करने का प्रयास करा है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी लिंग से बिलोंग करता हो। गांधी जी ने सबको क्या करा, एकता बनाए रखने के लिए कहा है। क्यों? ताकि देश आज़ाद हो सके। 1915 में जब गांधी जी भारत वापस आए तो उस समय का भारत नाइनटीन, एटीन नाइन्टी थ्री के भारत से बहुत अलग था। मतलब गांधी जी गए कब थे? एटीन नाइन्टी थ्री में गए थे और वापस कब आए हैं आपके 1915 में, 1995 में वापस आए। तो मतलब जो इतना सारा टाइम गांधी जी ने विदेश में गुजारा था ना, तो काफ़ी समय, काफ़ी समय की वजह से तो जो तो आना भारत काफ़ी बदल चुका था, वहाँ पर काफ़ी सारे बदलाव आ चुके थे। पर एक चीज़ जो कॉमन थी, जो सेम थी, वो ये थी कि नाइन, एटीन नाइन्टी थ्री में भी ब्रिटिश रूल था, 1915 में ब्रिटिश रूल था। अंग्रेज़ हमारे भारत में तब भी थे, अंग्रेज़ हमारे भारत में तब अब भी हैं। बस जो बदल गया वो क्या था आपका राजनीतिक दृष्टि। मतलब जो हमारे देश की राजनीतिक दृष्टि थी, जो राजनीतिक ढांचा, ढांचा था ना, वो बदल चुका था। राजनीतिक दृष्टि का मतलब यहाँ पर क्या है? राजनीतिक दृष्टि का मतलब यहाँ पर होता है कि जो आपकी नीतियाँ सरकार द्वारा बनाई गई हैं, जो भी आपके नियम कायदे कानून सरकार द्वारा बनाए गए हैं, वो सारे यहाँ पर बदल चुके थे। बाकी सारा का सारा आपका भारत वैसा का वैसा ही था। उसके बाद आता है आपका स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन क्या था? एक आंदोलन था जो तीन प्रमुख नेता जिसके थे, जिन्होंने मिलकर इसकी शुरुआत करी थी। भारत में स्वदेशी आंदोलन 1905 से 1907 तक चला था, मतलब दो साल का समय लगा था इस आंदोलन को चलाने में और लागू करने में। और इसके बाद इस आंदोलन के प्रमुख तीन नेता थे, एक बाल गंगाधर तिलक जो आपके महाराष्ट्र से थे, दूसरा बिपिन चंद्र पाल जो आपके बंगाल से थे, और तीसरा लाला लाजपत राय जो आपके पंजाब से थे। ये तीन प्रमुख नेता थे इस आंदोलन के, इसीलिए इनको लाल बाल पाल के नाम से भी जाना जाता है। मतलब लाल मतलब लाला लाजपत राय, बाल मतलब बाल गंगाधर तिलक और पाल मतलब बिपिन चंद्र पाल। तो ये तीन प्रमुख नेता थे जो लाल बाल पाल के नाम से जाने जाते थे। इन लोगों ने अंग्रेजी शासन के प्रति हिंसा का रास्ता अपनाने की सिफारिश करी। अब गांधी जी ने क्या बोला था, आपको अहिंसा का रास्ता अपनाना है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। पर इन तीनों ने क्या बोला, अगर आपको अंग्रेज़ों से जीतना है, आपको उनको भगाना है हमारे देश से, तो आपको अहिंसा छोड़कर हिंसा का रास्ता अपनाना पड़ेगा। मतलब मार पीट कर आपको इनको भेजना है, किसी तरीके से हड्डी मत छोड़ देना इनकी। तो इनका कहना ये था। तो ये था आपका स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन में आपका ज़्यादा कुछ ज़्यादा पूछते भी नहीं है, मुश्किल से दो तीन नंबर का क्वेश्चन आता है। अगर आप इसमें तीन चीज़ लिखा होगे तब भी आपको नंबर पूरे मिल जाएंगे, क्योंकि क्वेश्चन भी इसमें से इतने ज़्यादा नहीं आते हैं। अगर आएगा भी तो आपको यही आएगा कि लाल बाल पाल कौन थे, तो आपको नाम पता होना चाहिए उसका बस। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका आता है बनारस विश्वविद्यालय समारोह। एक बनारस का विश्वविद्यालय था जिसमें एक समारोह जो था वो आयोजित किया गया था, और उस समारोह के समय क्या हुआ था, एक घटना घटित हुई थी जिसके बारे में ये टॉपिक आपका है।
बनारस विश्वविद्यालय क्या है आपका बीएमयू के नाम से हम इसको जानते हैं। बीएमयू आपका एक यूनिवर्सिटी, हमारी डीयू है दिल्ली यूनिवर्सिटी, ऐसी आपका बीएमयू है, बनारस की यूनिवर्सिटी का नाम है। जब इसका उद्घाटन हुआ, मतलब जब इसकी स्टार्टिंग हुई, तो उस टाइम पर एक समारोह रखा गया था जिसमें गांधी जी भी आए थे। तो गांधी जी ने क्या करा था यहाँ पर, जो गरीबों का हित में, जो किसानों के हित में कुछ बातें बोली थी, जिसके बारे में आपका ये पूरा टॉपिक है। तो फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में आमंत्रित व्यक्तियों में राजा और मानव प्रेमी थे। मतलब जिसमें मैंने आपको बताया कि एक उद्घाटन का समारोह था जिसमें किस किस लोगों को आमंत्रित करा गया था, राजाओं को, और जो मानव प्रेमी थे, मानव प्रेमी मतलब लोगों से प्यार करने वाले लोग थे, ऐसे लोगों को उन्होंने आमंत्रित इसमें करा था, जिनके द्वारा दिए गए दान से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना में योगदान दिया। मतलब ऐसे लोगों से बुलाया गया था जिन्होंने दान दिया था और जिनके दान से जो ये विश्वविद्यालय था उसकी स्थापना की गई थी। समारोह में एनी बेसेंट जैसे कांग्रेस के कुछ महत्वपूर्ण नेता भी उपस्थित थे। अब आप कहोगे सिर्फ कांग्रेस के क्यों, क्योंकि और भी तो पार्टी है, बीजेपी है, और भी बहुत सारी पार्टी हैं, उनको क्यों नहीं बुलाया गया? तो जब हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था, मतलब जब अंग्रेज़ थे, तो उस टाइम पर जो सिर्फ एक बड़ी पार्टी जो एक जिसका नाम चलता था ना, वो सिर्फ कांग्रेस थी। तो कांग्रेस का जो नेता था एनी बेसेंट, उसको वहाँ पर बुलाया गया था उस समारोह में शामिल होने के लिए। जब गांधी जी के बोलने की बारी आई तो उन्होंने मजदूर गरीबों की ओर ध्यान न देने के कारण भारतीय विशिष्ट वर्ग के आड़े हाथे लिया। मतलब जो गांधी जी को बोला, बुलाया गया स्टेज पर कि आप आओ और आप आके दो बातें बोलो। कहते हैं ना कि मतलब कोई भी समारोह होता है तो कुछ जो लोग आपके चीफ गेस्ट वगैरह होते हैं, आप उनको स्टेज पर बुला कहते हो कि आप कुछ दो बातें बोलो। तो गांधी जी की जब बारी आई तो उन्होंने क्या कहा, क्योंकि वहाँ पर मजदूरों को और गरीब लोगों की तरफ ध्यान नहीं दिया गया था उस समारोह में, तो इसीलिए गा-, गांधी जी ने क्या करा, जो विशिष्ट वर्ग के लोग थे उनको आड़े हाथों लिया। आड़े हाथों लिया मतलब यहाँ पर उनकी तरफ निशाना साधा, उनके उनको निशाना बनाया एक तरीके से कि आपने ऐसे ये गलत गलत काम कर रखे हैं तो हम मैं आपको ही बोलूँगा। तो इस तरीके से गांधी जी ने उनको आड़े हाथों लिया था। उन्होंने कहा कि बनारस विश्वविद्यालय की स्थापना भले ही शानदार है। अब उन्होंने शुरुआत किससे करी, तारीफ से, कि भाई अब अगर आपको किसी की बुराई करनी है तो सबसे पहले आप तारीफ करते हो ना कि हाँ आप अच्छे लग रहे हो पर कमी ये है। तो गांधी जी ने भी यही चीज़ बोली कि जो बनारस विश्वविद्यालय की स्थापना है आपने वो बहुत अच्छी करी है, बहुत शानदार करी है, पर जो कमी है वो ये है कि आपने जो गरीब वर्ग है, जो किसान है, जो ज़रूरी है हमारे देश के लिए, आपने उन्हीं को ध्यान नहीं दिया। किंतु उन्होंने वहाँ धनी और अमीर लोगों को देखकर गरीब लोगों के लिए चिंता प्रकट की। उन्होंने क्या बोला कि यहाँ सारे कौन हैं, धनी हैं, अमीर हैं, पर गरीब लोग तो यहाँ पर कोई है ही नहीं। तो उनकी तरफ उन्होंने क्या करा, चिंता प्रकट करी। उन्होंने कहा कि भारत की मुक्ति तब तक सं-, तब तक संभव नहीं है जब तक आप अपने आप को इन अलंकरणों से मुक्त ना कर लें। अलंकरण मतलब एक तरीके से भेदभाव कह सकते हो आप, कि गांधी जी ने ये बात बोली वहाँ पर स्टेज पर कि हमारा भारत तब तक मुक्त आज़ाद नहीं हो सकता जब तक आप अपने आप को इन भेदभाव से मुक्त ना कर लो। भेदभाव कैसा, गरीब अमीर के बीच का भेदभाव और काले और गोरे के बीच का भेदभाव, किसी धर्म के बीच का भेदभाव, लिंग के बीच का भेदभाव। मतलब जब तक आप अपने आप से ये भेदभाव अलग नहीं करोगे आप आज़ाद या मुक्त नहीं हो सकते। उन्होंने कहा कि हमारे लिए श्वसा सुशासन तब तक कोई अभिप्राय सुशासन नहीं होगा, यहाँ पर ये स्वराज होगा। तब तक इसका मतलब नहीं रहेगा स्वराज का, जब तक हम किसानों से उनके श्रम का लगभग संपूर्ण लाभ स्वयं तथा अन्य लोगों को लेने की अनुमति देते रहेंगे। मतलब गांधी जी का एक कहना था कि हमारा देश तब तक स्वराज के हाथों नहीं जा सकता, तब तक स्वराज हमारे देश को नहीं मिल सकता, जब तक हम किसानों को उनके श्रम का आधा हिस्सा या फिर जो आधा हिस्सा है वो दूसरों को देते रहेंगे। ऐसा गांधी जी ने क्यों कहा था? क्योंकि उस टाइम पे क्या होता था कि जो भी किसान कमाते थे ना, उन्हें उसकी आधे ज़्यादा कीमत जो थी वो ब्रिटिश को देनी पड़ती थी एक कर के रूप में या फिर टैक्स के रूप में। तो एक तरीके से क्या होता था, नुकसान होता था उनको कि भाई जितना हम कमा रहे थे ना तो हम ब्रिटिश को देते तो हम क्या खाएंगे। तो गांधी जी ने इसी बात को वहाँ पर बोला था कि एक देश तब तक आज़ाद नहीं हो सकता जब तक स्वराज नहीं मिल सकता, जब तक आप किसानों का जो लाभ है उसको दूसरों को देते रहोगे। जब आप उन किसान को अपना लाभ खुद दे देने लग जाओगे ना, मतलब किसान को उसका लाभ खुद मिल रहा है, तभी हमारा देश आज़ाद हो सकता है। हमारी मुक्ति केवल किसान के माध्यम से ही हो सकती है। मतलब गांधी जी ने बात बोल दी, अगर हमें मुक्ति चाहिए तो कौन दे सकता है? हमें सिर्फ किसान दे सकते हैं, ना तो वकील दे सकता, ना डॉक्टर दे सकता, ना ज़मींदार। मतलब कोई भी इंसान हमें स्वराज या फिर मुक्ति नहीं दे सकता। कौन दे सकता है? सिर्फ किसान दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनके हाथ में सब कुछ है हमारे देश का। गांधी जी ने स्वयं को बधाई देने के सुर में सुर मिलाने की अपेक्षा लोगों को, उन किसानों को और कामगारों की याद दिलाना चुना। मतलब गांधी जी ने क्या करा कि अपने आप को बधाई देने की जगह उन्होंने क्या करा, किसानों की याद दिलाई लोगों की। मतलब किसानों का कितना गलत हो रहा है देखो कि उनका जो प्रॉफिट है, जो लाभ है वो किसको मिल रहा है, अंग्रेज़ों को मिल रहा है। तो गांधी जी ने क्या करा, अपनी बधाई देने की जगह, अपनी तारीफ़ करने की जगह क्या करा, किसानों के लिए वहाँ पर बोलने का सोचा। जो भारतीय जनसंख्या के अधिसंख्य हिस्से का निर्माण करने के बावजूद वहाँ श्रोताओं में उपस्थित नहीं थे। श्रोता मतलब कौन? सुनने वाले। मतलब जो एक भाषण होता है ना, भाषण देने वाला, दूसरा होता है श्रोता मतलब सुनने वाला। तो गांधी जी का कहना था कि जो भारतीय जनसंख्या है उसका आधे से ज़्यादा संख्या, अधिक संख्या मतलब आधे ज़्यादा संख्या किसकी है? आपकी किसानों की है। किसानों से निर्माण है, वो किसानों से बनी हुई है। पर उसके बावजूद जो वहाँ सुनने वाले लोग थे उनमें कोई भी किसान या फिर गरीब इंसान मौजूद नहीं था। तो ये सारी बातें गांधी जी ने वहाँ पर अपनी स्पीच में कही थी। तो इन शॉर्ट यहाँ पर गांधी जी कहने का मतलब क्या था, उन्होंने पूरा का पूरा सपोर्ट करा किसको, किसानों को और गरीबों को। तो ये थी आपकी विश्वविद्यालय समारोह की एक घटना। उसके बाद आता है आपका गांधी जी के प्रारंभिक आंदोलन, कि गांधी जी ने जो आंदोलन स्टार्ट करे थे हमारे भारत में कौन-कौन से थे। गांधी जी ने बहुत सारे आंदोलन करे हैं, पर जो प्रारंभिक हैं वो आपके तीन हैं। सबसे पहला आपका चंपारण गांव का है, दूसरा आपका अहमदाबाद का है, तीसरा आपका खेड़ा गांव का है। ये तीन प्रारंभिक आंदोलन हैं। इसके बाद और भी बहुत सारे थे, तो इनको डिटेल में पढ़ते हैं। 1917 का वर्ष चंपारण में गांधी जी का किसानों को अपनी पसंद की फसल उगाने की आज़ादी दिलाने में बीता।
उन्नीस सौ सत्रह का वर्ष कहाँ था? गांधी जी ने चंपारण गांव में एक आंदोलन शुरू करा, जिसके तहत उन्होंने क्या करा कि मतलब जो भी किसान थे ना उनको आज़ादी दिलाई कि वो अपनी पसंद की कोई फसल उगा सकते हैं। मतलब इससे पहले होता क्या था उन्नीस सौ सत्रह से पहले कि किसान जो थे वो अपनी पसंद की कोई फसल नहीं उगा सकते थे, वो वही फसल उगाते थे जिनको उनको आदेश मिलता था ब्रिटिश के द्वारा। मतलब ब्रिटिश कहते थे कि आप गेहूँ उगाओ तो गेहूँ उगाते थे, ब्रिटिश कहते थे आप चावल उगाओ तो आप चावल उगाते थे। पर उन्नीस सौ सत्रह के बाद गांधी जी ने जो आंदोलन स्टार्ट करा, उसके बाद जो किसान थे उनको पूरी आज़ादी मिल गई कि जिस फसल से किसानों को लाभ हो सके वो वही फसल उगा सकते हैं। तो ये उनका आंदोलन था चंपारण गाँव में। उसके बाद 1918 में गांधी जी गुजरात में दो अभियानों में संलग्न रहे। संलग्न मीन्स बिजी। उन्नीस सौ अठारह में गांधी जी ने दो आंदोलन करे। सबसे पहले कहाँ पे करा? अहमदाबाद में कपड़े की मिलों में काम करने वाले लोगों के लिए काम करने की बेहतर स्थितियों की मांग करी। मतलब अहमदाबाद में जो कपड़ों की मिल थी, कपड़ों की जो फैक्ट्रियाँ थी ना, उनमें लोगों को क्या कहता था, उनको एक तो ज़्यादा टाइम काम करवाया जाता था। मतलब पहले जैसे होता ना कि चार घंटे काम करना है तो उनसे डबल काम करवाते थे, उनको पैसे भी देते नहीं थे और फिर जो स्थिति थी उनकी वो और ज़्यादा बुरी हो जाती थी। तो इससे क्या था, गांधी जी ने क्या करा, लोगों ने जब उनसे रिक्वेस्ट करी कि आप यहाँ पर आओ, एक आंदोलन करो, हमारी मदद करो, तो गांधी जी ने क्या करा, अहमदाबाद में एक आंदोलन करा, जिसके बाद जो लोगों की स्थिति थी काम करने वाली कपड़ों के मिलों में, वो काफ़ी हद तक सुधर गई। दूसरा आंदोलन कहाँ पे करा, खेड़ा गांव में। खेड़ा में फसल चौपट होने के होने पर राज्य से किसानों का लगान माफ़ करने की मांग करी। मतलब दूसरी घटना कहाँ पर हुई आपकी, खेड़ा गांव में हुई। खेड़ा गांव में हुआ क्या था कि मतलब जो फसल थी ना वो ख़राब हो चुकी थी, मतलब फसल जो थी वो पूरी तरीके से नष्ट हो चुकी थी। पर उसके बावजूद जो, जो ब्रिटिश थे उन्होंने क्या बोला कि फसल ख़राब हुई है, हमें इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है, जो लगान है, जो टैक्स है, जो कर है, वो आपको देना ही देना पड़ेगा। जिसकी वजह से क्या था, जो मोस्टली जो किसान थे ना उन्होंने आत्महत्या कर ली, वो मर गए। जिसकी वजह से लोगों ने क्या करा, गांधी जी को बुलाया वहाँ पर और उनको बोला कि आप हमारी मदद करो। तो गांधी जी ने मदद कैसे करी कि आंदोलन के सहारे उन्होंने आंदोलन करा, जिसके बाद जो लगान, जो टैक्स था ना, वो किस, जो ब्रिटिश थे उन्होंने माफ़ कर दिया था। इसके बाद आपका नेक्स्ट आता है असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन की शुरुआत कैसे हुई थी, क्या क्या चीज़ें इसमें इंक्लूड करी गई थी। तो असहयोग आंदोलन इस नाम से पता चल रहा है आपको कि मतलब ब्रिटिशर्स का सहयोग ना करना। गांधी जी ने क्या बोला है कि आप किसी भी चीज़ की हिंसा नहीं करनी है, मारपीट नहीं करनी है, आपको बातचीत से मतलब सुलझाना है उस चीज़ को। तो असहयोग आंदोलन क्या था, मतलब गांधी जी ने बात बोली थी कि आप जो भी चीज़ आपको ब्रिटिश बोल रहे हैं, अंग्रेज़ बोल रहे हैं, आपको उस चीज़ को नहीं मानना है, उनका सहयोग नहीं करना, लड़ना नहीं है, उनके साथ मारपीट नहीं करनी, हाथापाई नहीं करनी, बस आपको उनकी बात ही नहीं माननी है। तो ये था आपका असहयोग आंदोलन। चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा की की गई पहल के से गांधी जी एक ऐसे राष्ट्रवादी के रूप में उभरे जिसमें गरीबों के लिए गहरी सहानुभूति थी। मतलब इतने सारे आंदोलन करने के बाद कहते हैं जो गरीब थे ना उनके मन में गांधी जी के लिए सहानुभूति आ गई कि हाँ भाई ये इंसान अच्छा है, ये हमारे लिए काम कर रहा है, ये हमारी मदद कर सकता है आगे भी। तो 1914 से 1918 के महान युद्ध के दौरान अंग्रेज़ों ने प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया और बिना जांच के कारावास की अनुमति दे दी।
मतलब जो उन्नीस सौ सतासी उन्नीस सौ अट्ठावन के बीच का युद्ध हुआ और इसमें अंग्रेज़ों ने क्या करा, जो प्रेस थी, मतलब जो आपकी ये प्रेस कपड़ों पे करने वाली प्रेस नहीं है ये, जो आपकी न्यूज़ होती है ना, उन सब पर प्रतिबंध लगा दिया कि मतलब न्यूज़ वाले कुछ भी नहीं छाप सकते अंग्रेज़ों की अनुमति के बिना। अगर कुछ छापना है तो आपको अंग्रेज़ों से परमिशन लेनी पड़ेगी, उसके बाद आप उस चीज़ को छाप सकते हो। और बिना जांच के कारावास की अनुमति दी, मतलब बिना जांच के, मतलब कोई भी इंसान अगर आपने बोला है ना कि इसने ये गलती कर दी, तो बिना किसी जांच के, बिना किसी प्रूफ के आप उस इंसान को जेल में भेज सकते हो। तो ये बात उन्होंने वहाँ पर लागू कर दी थी। अब सर सिडनी रोल रोलेट के अध्यक्षता वाली एक समिति में एक समिति की संस्तुतियों के आधार पर इन कठोर उपायों की जारी रखा। मतलब ये सर सिडनी रॉलेट था जिसके अकॉर्डिंग, मतलब जिसके नेतृत्व में ये सारी चीज़ें जो थी जारी रखी गई, मतलब ये चीज़ ख़त्म नहीं करी गई। अब युद्ध खत्म हो गया पर उन्होंने ये चीज़ ख़त्म नहीं करी, मतलब यही चीज़ चलती रही थी दूर दूर देशों तक, मतलब राज्यों तक और सालों तक ये चीज़ चलती रही कि हाँ भाई ये चीज़ लागू कर दी, अब ये होएगी ना। आप मेरे से परमिशन लिए बिना, मतलब अंग्रेज़ों से परमिशन लिए बिना कुछ छाप सकते हो, और कोई भी इंसान अगर आपको लगता है कि ये इसने गलती करी, आप सज़ा दे सकते हो उसको। सही चीज़ चलती रही थी। उत्तरी और पश्चिम भारत के चारों तरफ से बंद का समर्थन किया, मतलब जो भी आपके उत्तरी भारत था, पश्चिमी भारत था, चारों तरफ से उन्होंने क्या करा, समर्थन किया इस चीज़ का। स्कूल और दुकानों के बंद होने के कारण जीवन ठहर सा गया, मतलब अब युद्ध था तो युद्ध चल रहा था तो मतलब दुकान तो बंद करनी पड़ती उन्हें, तो इससे क्या हुआ था कि जो जीवन था वहाँ पर ठहर गया था। स्कूल से लोग पढ़ाई रुक गई थी, दुकानों से खाना पीना आना बंद हो गया था, तो क्या होगा, जीवन जो था वो लोगों का ठहर गया था एक तरीके से। गांधी जी ने रॉलेट एक्ट के खिलाफ पूरे देश में अभियान चलाया, मतलब जो रॉलेट एक्ट चलाया, जैसे हमने पीछे पढ़ा, ये जो हमने पढ़ा था कि मतलब सारे के सारे उन लोगों ने क्या करा था कि प्रेस प्रतिबंध लगा दिया, बिना जाँच कारावास चला दिया, तो ये सब क्या था, एक तरीके से रॉलेट एक्ट था आपका। तो ये गांधी जी ने क्या करा, इसके खिलाफ आंदोलन करा कि मतलब ऐसा आप क्यों कर रहे हो, मतलब किसी को बिना किसी जांच के आप जेल भेज रहे हो, क्या बात होती है। तो ये था आपका रॉलेट एक्ट, जिसके खिलाफ गांधी जी ने क्या करा, पूरे देश में अभियान चलाया। पंजाब में विशेष रूप से भारी विरोध हुआ इस चीज़ का। पंजाब के बहुत से लोगों ने युद्ध में अंग्रेज़ों के पक्ष में सेवा की थी। मतलब जो युद्ध हुआ था तो उस टाइम पे क्या था, पंजाब के जो लोग थे ना, उसमें काफ़ी सारे लोगों ने क्या करा, अंग्रेज़ों के पक्ष से लड़ाई करी, मतलब अंग्रेज़ों की साइड थे वो लोग। यही लोग अपनी सेवा के बदले इनाम की अपेक्षा कर रहे थे। अब ऑफकोर्स ही बात है, अगर आप किसी की कोई हेल्प करते हो, किसी साथ लड़ाई में जाते हो, तो आप अपेक्षा करते हो ना, उम्मीद रखते हो कि वो बंदा आपको इस चीज़ के बदले कुछ देगा। तो वो क्या कर रहे थे, इनाम की अपेक्षा कर रहे थे कि मतलब अंग्रेज़ों ने कोई इनाम देगा, लेकिन अंग्रेज़ों ने इन्हें इनाम की जगह रोलेट एक्ट दे दिया। मतलब इनाम तो दिया नहीं, ये कानून और लगा दिया रोलेट एक्ट के नाम से। पंजाब जाते समय गांधी जी को कैद कर लिया गया, मतलब उन लोगों ने गांधी जी को कैद कर लिया, पकड़ लिया, जेल में डाल दिया। स्थानीय कांग्रेस नेताओं को भी गिरफ्तार कर लिया, मतलब गांधी गांधी जी के साथ जितने भी नेता थे ना, सबको उन लोगों ने क्या करा, गिरफ्तार कर लिया। और स्थिति धीरे धीरे तनावपूर्ण होती गई, मतलब सब लोगों को गिरफ्तार कर रहे बिना बात की, तो ऑफकोर्स ही बात है वहाँ लड़ाई झगड़े तो होंगे ही। तो क्या हुआ, तनावपूर्ण माहौल जो था वहाँ पर वो बन चुका था।
अप्रैल 1919 में अमृतसर में खून, खूब खून खराबा अपने चरण पर पहुँच गया। मतलब आपने पढ़ा ना वो जलियांवाला बाग हत्याकांड, वही चीज़ यहाँ पर हुई कि मतलब लोगों ने जब इस चीज़ का विरोध करना शुरू करा तो उससे क्या हुआ, अमृतसर में 1919 में क्या हुआ, खून खराबा जो था वो चरम तक, मतलब चरम मतलब एक हाई पॉइंट तक पहुँच गया था। यहाँ एक अंग्रेज़ ब्रिगेडियर ने एक राष्ट्रवादी सभा पर गोली चलाने का हुक्म दे दिया। जो एक अंग्रेज़ का ब्रिगेडियर था, मतलब जो हेड था सेना का, उसने क्या करा, एक सभा पर गोली चलाने का आदेश दे दिया। इस जलियांवाला बाग हत्याकांड में 400 से अधिक लोग मारे गए थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में बताया गया है जो आपका अमृतसर में हुआ था, जलियांवाला बाग नाम की जगह पर, जिसमें 400 लोग जो थे वो मारे गए थे और जिसकी वजह से जो था ना वो आंदोलन और ज़्यादा फैल गया था, हिंसा का रूप ले लिया था उसने एक तरीके से। रॉलेट सत्याग्रह से ही गांधी जी एक सच्चे राष्ट्रीय नेता बन गए और उसके बाद उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ असहयोग अभियान का मांग कर दी। मतलब जब इन लोगों ने देखा कि लोग जो थे ये लोग और मार रहे हैं लोगों को, बिना बात की गोलियां चला रहे हैं, हिंसा फैल रही है, तो गांधी जी ने क्या करा, एक असहयोग अभियान की शुरुआत कर दी कि मतलब आपको सहयोग ही नहीं करना है इनका बिल्कुल भी, ये कुछ भी कहें कुछ भी करें, आपको इनकी बात बिल्कुल भी नहीं माननी। भारतीयों से आग्रह किया गया कि स्कूल, कॉलेज और न्यायालय ना जाए, मतलब करना चुका है, मतलब जो भी जितने भी भारतीय थे देश में उन सबसे ये बात बोली गई कि कोई भी ऐसी जगह जो अंग्रेज़ों द्वारा बनाई गई है, चाहे कोई ऑफिस है, चाहे स्कूल है, चाहे कोई कॉलेज है, आपको वहाँ पर नहीं जाना है और ना ही कोई कर चुकाना है, मतलब कोई भी टैक्स आपको नहीं देना है, चाहे वो कुछ भी करें। तो ये था आपका असहयोग आंदोलन। गांधी जी ने कहा अगर असहयोग का ही सही तरह से पालन हुआ तो एक साल में भारत स्वराज प्राप्त कर लेगा। मतलब गांधी जी का एक कहना था कि अगर आप ऐसा करते हो, स्कूल कॉलेज नहीं जाते हो, कर नहीं देते हो, टैक्स नहीं देते हो, तो क्या होगा, एक साल के अंदर अंदर ही स्वराज जो है वो आपको प्राप्त हो जाएगा। अपने संघर्ष का विस्तार करते हुए गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन के हाथ साथ हाथ मिलाया। एक नया आंदोलन गांधी जी ने स्टार्ट करा खिलाफत आंदोलन के नाम से। क्यों करा? ताकि जो ये असहयोग आंदोलन था इसी को और ज़्यादा एक नया रूप मिल सके और ज़्यादा स्ट्रांग हो सके ये। गांधी जी को ये उम्मीद थी कि असहयोग आंदोलन और हिंदू मुस्लिम एकता इस अंग्रेजी शासन का अंत हो जाएगा। अब एकता के बारे में तो हमने पहले ही पढ़ा था कि गांधी जी का ये कहना था कि जब तक आप एकता नहीं रखोगे तब तक आप आज़ाद नहीं हो सकते। तो सेम चीज़ यहाँ पर उन्होंने ये दोबारा बोली है कि गांधी जी को ये उम्मीद थी कि अगर हम असहयोग आंदोलन को स्टार्ट करते हैं, इसको बनाए रखते हैं, चलाए रखते हैं और हिंदू मुसलमान एक हो जाएँ, तो इन दोनों चीज़ों से क्या होगा, हमारे देश में आज़ादी हो जाएगी और जो अंग्रेजी शासन है वो लोग हट जाएगा, पूरा ख़त्म हो जाएगा। विद्यार्थियों द्वारा स्कूल कॉलेज का बहिष्कार किया गया, मतलब विद्यार्थियों ने मना कर दिया कि हाँ हम स्कूल नहीं जाएंगे। वकीलों द्वारा अदाल-, अदालतों का बहिष्कार किया गया, मतलब वकीलों ने क्या बोला कि हम कोर्ट में भी नहीं जाएंगे। तो ये था आपका असहयोग आंदोलन के बारे में, जिसके साथ आपका जो ये वीडियो है यहाँ पर एंड होती है। बाकी के जो भी टॉपिक्स होंगे हम उनको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और तब तक के लिए do do like comment share and subscribe my YouTube channel. और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और जो भी आपकी प्रीवियस वीडियोज़ हों उनको मेरे चैनल पर ज़रूर देखना। Hope you like the video and all the best for your exams.